पाठ तीन, श्रीनगर के बाग। भारत में अनेक दर्शनीय स्थान हैं। इनमें से कुछ स्थानों को मनुष्य ने अपने हाथों से बनाया है तो कुछ को प्रकृति ने संवारा है। कुछ स्थान ऐसे भी हैं जिन्हें मनुष्य और प्रकृति ने मिलकर बनाया और सजाया है। कश्मीर के शालीमार और निशात बाग ऐसे ही दर्शनीय स्थान हैं। शालीमार बागों का राजा है तो निशात को बागों की रानी कहा जा सकता है। कश्मीर को इस धरती का स्वर्ग कहा जाता है। कश्मीर घाटी संसार के सुंदर घाटियों में से एक है। यहाँ कहीं पहाड़ों से झरने गिर रहे हैं तो कहीं मीठे पानी की बड़ी बड़ी झीलें हैं। कहीं केसर की क्यारियाँ हैं तो कहीं धान के हरे भरे खेत, कहीं चिनार के विशाल वृक्ष तो कहीं लंबे देवदार के वृक्ष हैं। सारी घाटी फल फूलों के बगीचों से भरी पड़ी है। ऐसा जान पड़ता है मानो सारा कश्मीर ही एक बहुत बड़ा बाग हो। कश्मीर की इसी सुंदरता को देखकर मुगल बादशाह जहांगीर प्रतिवर्ष कश्मीर आया करते थे। उन्हें बाग लगवाने का बड़ा शौक था। कश्मीर में उन्होंने कई बाग लगवाए। ये बाग उन्होंने ऐसे स्थानों पर लगवाए जहाँ पास में कोई झील या झरना हो ताकि उनकी सिंचाई का उचित प्रबंध हो सके। जहांगीर द्वारा लगवाए बागों में शालीमार बाग बहुत प्रसिद्ध है। शालीमार का अर्थ है प्रेम। वास्तव में यह बाग बादशाह जहांगीर के सौंदर्य प्रेम का जीता जागता उदाहरण है। इसे मनुष्य और प्रकृति दोनों ने मिलकर सजाया है। शालीमार बाग श्रीनगर से लगभग 10 किलोमीटर दूर है। बाग तक सड़क के रास्ते जाया जा सकता है। साथ ही डल झील है, अतः नावों और शिकारों का प्रयोग भी कर सकते हैं। चलो इस बाग की सैर करें। शालीमार बाग सीढ़ी नुमा है। आओ पहली सीढ़ी पर लगे बाग को तो देखें। यहाँ कितने सुंदर पेड़ हैं। यहाँ के क्यारियों में कैसे रंग बिरंगे फूल खिले हैं। आड़ू, बादाम, खुबानी और चेरी के पेड़ कितने सुंदर लग रहे हैं। सेब के इन पेड़ों को तो देखो, ये पेड़ अपने फलों के बोझ से झुके जा रहे हैं। पेड़ पर लाल लाल सेब ही दिखाई दे रहे हैं। पत्तों का तो कहीं नाम तक नहीं है। जैसे जैसे तुम ऊपर चढ़ते जाओगे, तुम्हें प्रत्येक सीढ़ी पर हरी हरी घास का गलीचा, फूलों की क्यारियाँ तथा फलों से लदे वृक्ष ही वृक्ष दिखाई देंगे। इस बाग के बीचों बीच बनी नहर को तो देखो। यह नहर एक एक सीढ़ी से उतरती हुई नीचे डल झील में जा गिरती है। उतरती हुई नहर ऐसे लगती है मानो झरना हो। चौथी सीढ़ी पर बने इस तालाब को तो देखो। इसके बीच ऊँचे चबूतरे पर एक छोटा सा भवन बना हुआ है। यहाँ जहांगीर की बेगमें ठहरती थी। तालाब के बीच में फव्वारों को देखो।
जब ये एक साथ छूटते होंगे तो कितने सुंदर लगते होंगे। यहाँ के चिनार के वृक्षों को जहांगीर ने स्वयं लगवाया था। अब निशात बाग की सैर करने चले। निशात का अर्थ है प्रसन्नता। सचमुच यह बाग दर्शकों को प्रसन्नता से भर देता है। इसमें संदेह नहीं कि निशात बाग भारत के सबसे सुंदर बागों में से एक है। इसे शाहजहां की बेगम के अब्बा आसफ जहां ने लगवाया था। उसे यह बाग प्राणों से भी अधिक प्यारा था। निशात भी सीढ़ीनुमा बाग है। बाग के बीचों बीच इन छोटे छोटे तालाबों को देखो। ये एक नहर द्वारा आपस में मिले हुए हैं। यहाँ कितने सारे फव्वारे हैं। इनसे बाग की शोभा बहुत बढ़ गई है। इस बाग में लगी फूलों की क्यारियों को तो देखो, कैसे रंग बिरंगे और मनमोहक फूल हैं। यहाँ लगता है मानो फूलों की प्रदर्शनी लगी हुई हो। यहाँ चारों ओर सुगंध ही सुगंध है। कश्मीर सौंदर्य की खान है। बागों ने इसकी सुंदरता में चार चाँद लगा दिए हैं।